हेलो एव्रीवान वेलकम तु मैं चानल आम नेहा एड आज हम कर रहे हैं ग्लास्ट्राइप्नोमिक्स टॉपिक हमारा है स्टॉक एंद फ्लो इनके बीच का डिफरेंस और साथ में मुच्वल डिपेंदेंस बिवीं स्टॉक इंद फ्लो तोपिक हाज इस वीडियो में हम कवर करें अब किसी भी बच्चे को अगर नोट्स कॉपी करने हैं तो आप यह स्क्रीन शॉट कंषे ले सकते हैं चलो अब वीडियो स्टॉक इंद फ्लो का मतलब क्यों होता है मतलब होता है कि कोई चीज कोई भी किसी सपुश्ट आपके पास किसी भी पंटिकलर सब्सक्राई गांग तो यह मेरे बैंक में अभी एक लाइक शप्रपार न फो टीन हले कीफ मेरे पास हर मेने 2010 तो यह हो गया आपका फ्लो मतलब होता ना बहना को चीज कंटीनुए जो है चलती जा रही है चीक है अब एक और एक जामपल देखते हैं जैसे कि मेरी एक फैक्ट्री है मैं इसमें करती हूं सपोस्स में कि मार्कर बनाती हूं मैंने कल शाम को आठ बजे रेखा कि मेरे पास एक हजार मार्कर का स्टॉक पड़ा हुआ था तो मैं बोलूंगी कि मेरे पास ये स्टॉक है मेरे पास 1 थाउजन मार्कर पड़े हुआ है जो कि अनसोल्ड है वह भिके नहीं है चीक है अब बात आते हैं फ्लो की फ्लो क्यों जाए गाइगा इसमें अगर मैं बोलूं कि पर पड़ी हुई है तो वो हो गया stock और कोई चीज आप किसी लंबे पीरिट में देख रहे हैं कि एक घंटे में में मेरे पास बैंक में एक लाख रुपे हैं तो यह हो गया अब बाद आती हो flow की quantity measured over a specified period of time अब इसमें क्या होगा इसमें पॉइंट ऑफ ताइम था इसमें था पीरिट ऑफ ताइम से मैं थोड़ा से लंबे समय की बात कर रहे हैं ठीक है जैसे कि पूरे दिन की हम बात कर रहे हैं के एक घंटे में मैं इतना सेल किया एक घंटे में इतन इतना सेल किया आगे बठते हैं इसमें टाइम जो है वो हम मेजर नहीं करते हैं क्यों नहीं लेते हैं बेकॉस इजम्पल में नहीं आ दिया है जैसे कि मैंने बोला कि बैंक बैलन्स एक जन्वरी 2020 को मेरे पास बैंक में बीस हजार रुपे थे तो यह होगे अपना stock के यह होगे अपना point of time point of time मना इस particular point पे मेरे पास कितना stock था चाब किसी भी चीज़ का लेकिन अगर हम flow की बात करें it is time dimensional यह time dimensional है इसमें time measure किया जाता है कैसे it is measured as per month परार जैसे कि मैं बोल रही हूँ पर मंथ मुझे पर मंथ 10,000 salary मिलती है तो यह हो गया अपना flow लेकिन अभी मेरे पास कितना recent में इस date में इस time पर में बस कितना पैसा है वह हो गया stock आगे देखते है stop impacts flow अभी stock जो है उससे flow पर काफी impact पढ़ता है guessing stop of capital अगर increase होगा तो flow of goods and services increase होगा कैसे I know नहीं समझाय होगा suppose आपके पास आपकी company में क्या है आपकी factory में capital है पांच लाक रुपे ठीक है उससे आप goods and services बना रहे हैं लेकिन आपकी capital increase होगी आपके पांच लाक और दस लाक रुपे होगे फिर क्या होगा flow of goods and services increase होगा अभी ज़्यादा पैसे आया आप ज़्यादा मशीन करेंगे ना ज़्यादा प्रोडक्शन करोगे ना तो goods and services का भी increase होगा flow तो यहां था stock के stock increase हुआ इसके वज़े से flow भी increase होगा अब इसमें देखने है अब जो flow है उसका impact भी आपके stock पर पढ़ता है कैसे जिसे कि आपकी income है income हर महीने आती है तो वह एक flow हो गया ठीक है तो income अगर increase होगी तो क्या होगा stock of wealth of people increase अब मैं हूँ मेरे पास 10,000 रुपे है ठीक है मैं office cycle से जाती हूँ लेकिन मेरे salary दस से 25,000 होगी तो मैंने क्या किया मैं सोज़ी चोले कोटी ले लेती हूँ है ना यह थोड़ा पैसे जो इकठे मैं जोड रही हूँ उसका मैं FD खुलबा देती हूँ अभी एक लाक रुपे है तो यह चीड़ होगी अपनी stock ठीक है population यह भी stock होगी तसी कि अभी इंडिया की population 131 करोड है तो यह होगी अपना stock अभी flow की पात करें जाये तो इसके example देखते हैं example income अभी income scale थोड़ना होती है कि एक महिना आ गए बस बात खतम वो हर महिने आती है उसे कैसे मेशर किया जा रहे है पर मंथ तो जो पर मंथ पर आर ऐसे चीज़े मेशर होती है वो होती है flow number of birth अभी number of birth जो है वो flow कैसे है अब ऐसे थोड़ना है कि एक बर ही बच्चे पैदा हो गए तो बस कही सालों तक ही नहीं होगे हर मिनट बच्चे पैदा होते हैं तो यह हो गया आपका flow यानि जिसको हम पर मंथ या पर मिनट पर आर मेशर कर रहे है next topic करते है mutual dependence between stock and flow stock and flow आपस में दूसरे पर कैसे depend है start करते है अब जैसे कि आप हर महीने कुछ पैसे जमा कर वाते हो अपने bank account में सबकी income आती है ना आपका जैसे फारदन होंगे या बड़ा भाई या बहन होगा तो यह चीज होगी flow flow क्यों हो ही है क्योंकि आप हर महीने deposit कर इसे कैसे measure किया जा रहा है per month है अभी आपके bank balance की बात के जाए तो यह हो गया stock अभी यह stock क्यों हुआ क्यूंकि आपके bank में आज की date में अगर एक लाग रुपे है तो इसे कैसे measure किया जा रहा है per month तो यह भी हो गया flow अब इस example से हम देखते हैं कि यह दोनों आपस में कैसे depend है stock और flow suppose आपके deposit increase होगे अब जादा पैसा जुमा करवा रहे हो अपने bank में जिसकी वज़े से क्या होगा आपका bank balance बढ़ जाएगा है ना अगर जादा income आती है यह जादा पैसा जुमा करवा होगे तो आपका stock बढ़ेगा कि नहीं bank balance बढ़ेगा कि नहीं तो यहां पे क्या हुआ कि आपका flow बढ़ा फ्लो के बंडे से क्या हुआ stock बढ़ गया आगे देखो bank balance बढ़िया तो विड्रौ भी जादा करवा सकते हो अब आपके bank में पढ़े पास जार रुपे तो आप 10,000 बचास जार तो नहीं निकलवा सकते हो है ना तो जो bank balance जादा होगा तभी तो आप जादा विड्रौ कर स यह diagram क्या शो कर रहा है कि flow जो है वह stock पे depend है stock जो है flow पे depend है so there is a mutual dependence between stock and flow यानी stock and flow दोनो आपस में एक दूसरे पर depend है thanks so watch in this video please like share and subscribe